हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ मैडम स्पीकर माज़रत के साथ सी एम साब ने कहा इसमें मुझे तफसीली जवाब देना है उस रिपोर्ट का जवाब दे रही हूँ जो रिपोर्ट आई है चाइल के उपर 960 केस मैंने अपने कोईश्टन आंसर में बताया था कि रिपोर्ट हुए है मुक्तलिफ सी पियू उस पर पैरेंट्स सी पियू पर आते हैं हमसे राप्ता करते हैं हमारा फोकल परसन ठाने जाता है ठाने से वो रिपोर्ट लेके आता है ये वो केस होते है मेडम जो मिसिंग चिलरन के होते हैं और वो बच्चे सुबा अगर घर से गायब होते हैं तो शाम तक वो बच्चे मिल जाते हैं और हमारा वो अफसर उनको मिलवा देता है ये हैं सिन्द की महक्मा समाजी वहबूद की मुशीर मौतरमा शमी मुमताब जो आज सिंद इसेम्बली में अपने महक में खुसुसां चायल्ड प्रोटेक्शन अथॉर्टी की कारकरदगी का एहवाल बता रही थी आज सिंद इसेम्बली में ये बहस होनी थी और ये बहस जिस रुख पर हुई और जिस तरह से शुरू हुई वो उसकी बज़ा ये है किल हमने अपने नमाइनदे खुसुसी इक्सियार खोकर की एक तहकीकाती रिपोर्ट में आपको बताया था सिंद चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉर्टी गेर फाल होने के दावे पर हम आज भी काइम हैं क्योंकि किसी भी खुदमुक्तार इदारे के इंतिजामी धाचे के लिए कम असकम तीन चीज़ें जरूरी होती हैं अपना दफ्तर अपना अमला और अलग फंड लेकिन ये इदारा इन तीनों बनियादी चीज़ों से महरूम है किराची में एक किराय के मकान में इदारे का हेड आफिस काइम है बलके किराया ना देने पर इस मरकजी दफ्तर को भी खाली करने का नोटिस मिल चुका है इस सुबाई इदारे का किराची के इलावा सिन्द के दीगर 28 अजला में कोई अलग दफ्तर नहीं है महकमा समाजी वहबूत के दफातिर को ही अथारिटी के यूनिट्स का दरजा दिया गिया है सिन्द चाइल्ड प्रोटेक्शन अथारिटी चलाने के लिए कोई अलहदा, मुस्तनत, बाकाइदा, तर्बियत याफ्ता अमला भी नहीं रखा गिया बलके महकमा समाजी वहबूत के अफसरान और मुलाजमीन ही सरकारी अंदाज में ये इंतिहाई नाजुक और पेचीदा जिम्मेदारी भुगता रही है एक एहम बात ये है के सिन्द चाइल्ड प्रोटेक्शन अथारिटी का कोई अलहदा सालाना बजट भी नहीं है बलके 2016 में मुक्तस की गई 20 करोर लुपए की गरांट में सिर्फ 5 करोर लुपए जारी हो सके इस माली साल के 7 महिनों के दौरान इदारे को हकुमत सिन्द ने कोई गरांट नहीं दी है कल हमने अपने प्रोग्राइम में कोशिश की थी कि इस मौमले पर सरकारी मौकिफ देने के लिए हुकुमत सिन्द का कोई नुमाइंदा आए और उस पर बात करें लेकिन ऐसा नहीं हो सका आज हमारे साथ हैं वजीर आला सिन्द के मुशीर बराय महकमा समाजी बहबूत शमीम मुम्तास साहिबा जो सिन्द चाइल्ड प्रोटेक्शन अथार्टी की चेर परसन भी हैं बहुत बहुत शुक्रिया मैडम आपका मैडम ये जो इदारे होते ही ये एड होक इजम पर तो नहीं बनते ना कल भी हमने ये बात की थी हम आज भी अपनी बात पे काइम हैं बिसमिल्ला रह्मानी रहीम हम ये समझते हैं कि बात पे काइम रहने के लिए बात का अथेंटिक होना बहुत जरूरी है कल जिस तरह बात की गई है पहली चीज़ तो आप ये अपना केलियर कर लें के 2011 में एक एक्ट सुभाई असमली ने पास किया था सिन की और 2016 तक उसके लॉज नहीं बने थे जब तक रूल्स ना बने तो कोई भी अथॉरिटी या कोई भी एक्ट या कोई भी बिल जो है वो उस लॉड इपार्टमेंट का काम होता है कि वो इंतिजामी तोर पर ये सेकरिटी सोशल वैलफेर डिपार्टमेंट को उनको भीजने चाहिए थे लॉड में ये वेट होते वेट होके ये वापिस आते और फिर काबिना इसको मनजूर करती तो पहले तो आप ये के लियर कर लें के कौार्टर था वो रिलीस करवाया हमने उसके साथ हमने 29 डिस्ट्रिक्ट में अपने CPU काइम किये 15 पहले से काम कर रहे थे हम उसको 29 तक ले गए उसमें हमारे पास यूनिसेफ का MOU खतम हो गया तो सिंध हुकूमत ने इसकी जिमेदारी खूद उठाई और इस वक्त हमारे पास 29 डिस्ट्रिक्ट में हमारे CPU काइम है जैसा आपने कहा कि इसके कोई बाकाइदा दफातिर नहीं है जाहर है हमारे पास रेंट देने के लिए पैसे नहीं थे बजट में कम पैसे थे हमें उन पैसों में रेंटिड बिल्डिंग नहीं मिल सकती थी तो हमने सोशल वेलफर डिपार्ट्पंट के जितने आफिस हैं उसमें अपने CPU के लिए एक एक आफिस काइम किया और जहां तक आपने फोकल परसन की बात की तो फोकल परसन हमें हायर करने थे लेकिन जैसे मैंने कहा कि बचेट रिलीज नहीं हुआ जिसके विए हमने बगाइदा फोकल परसन हायर दे गई बारा गाड़ियां खरी देगें चार्ट डिलेवर हुई बाकी डिलेवर ही नहीं जिस घर में आपने दफतर बनाया हम यहीं तो कह रहे थे कि बाकाइदा दफतर मौझूद नहीं थे जो आफिसर हैं वो महकमा सबाजी बहबूत के आफिसर हैं जो यहां काम कर रहे आप कहरें कि उन्हें अप्रिशेट करना चाहिए हम यहीं तो कह रहें हम यहीं तो कह रहें हम यहीं कह रहें मैडम कि आप गलत कह रहें देखिए नहीं नहीं एड हॉक इसम नहीं है मेरे भाई जो आपने कहा ना कानून बनाना हमारा काम है बिल्कुल बिल और एक्ट लाना हम कि वारा काम नहीं है वह आपकी इंतिजामिया का काम है ना बहुत सारे रूल नहीं बने ना उनकी जिमेदारी थी रूल गना अगा तो बिलकुल वैस्तिंग गौर्मिंट के मातहत है लेकिन वो अपनी जिम्हधारियां पूरी नहीं कर रहे हैं और हम उनसे बारबार कूछ रह शादर दफर है । इसके लिए आपको नोटिस मिल गया है कल आप इसको खाली कर रहेंगे। उच्थ 8 मैंने का दिया था सात महिने का किराया हम उनको दے चुके हैं एक महिने का किराया हमारा एमारा डیू किराया हैं उ cargo के एंपर हम उस से होना था इसके independent units होने थे इनके अफसरान होने थे इनके लिए help line काइम होनी थी इनका funds अलग होने थे इनका तर्बियत के आफ्ता अमला हाइर होना था जब कुछ हमें ये पांच करोर ना मिलते उसके बावजूद में आपको काम करके दिखाती कि सिन में हम बच्चों के लिए काम कर सकते हैं बच्चे मेरा कौम का मेमार है मेरा मुस्तविल है और इस साथ को एक रुप्या भी जारी नहीं वा तो बगएर बजट के जारी हुए काम चल रहा ह है बगएर हाइरिंग के काम चल रहा है काम चल रहा है बिलकुल देखें जब मेरा फोकल परसन मौजूद है मेरा मुनूर भटी मौजूद है मेरे घोटकी का अफसर मौजूद है अगर कोई ऐसा बाकिया होता है लोग हमारे सीप्यू पर आकर रिक्वेस्ट करते हैं कि मेरा बच्चा मिसिंग है या मेरे बच्चे के साथ जाती हुई है वो अफसर उस पैरेंट्स के साथ थाने जाता है मुताले का महाँ जाके उस बच्चे के बारे में मालूमात लेता है अगर F.I.R. कटनी है तो F.I.R. कटवाता है वनना सुबह अगर बच्चा मिसिंग चिल्रें आज भी हम आपको बता रहे हैं कि और इसका इक्राद भी कर रहे हैं मौतरमा आपने इनके गुफ्तु को भी सुनी और हम कल भी यह कह रहे थे है इसमें मुझे तफसीली जवाब देना है उस रिपोर्ट का जवाब दे रही हूँ जो रिपोर्ट आई है चाइल के उपर 960 केस मैंने अपने कोईश्चन आंसर में बताया था कि रिपोर्ट हुए हैं मुक्तलिफ सीपी उस पर पैरेंट्स सीपी उ पर आते हैं हमसे राप्ता करते हैं हमारा फोकल परसन थाने जाता है थाने से वो रिपोर्ट लेके आता है यह वो केस होते है मैडम जो मिसिंग चिल अपने महक में खसूसां चाइल्ड प्रोटेक्शन आथार्टी की कारकरदगी का एहवाल बता रही थी आज सिंध इसेम्बली में यह बहस होनी थी और यह बहस जिस रुख पर हुई और जिस तरह से शुरू हुई वो उसकी वज़ा यह है कि कल हमने अपने नमाइनदे खु अपना दफ्तर अपना अमला और अलग फंड लेकिन यह इदारा इन तीनों बनियादी चीजों से महरूम है किराची में एक किराय के मकान में इदारे का हेड आफिस कायम है बलके किराया ना देने पर इस मरकजी दफ्तर को भी खाली करने का नोटिस मिल चुका है इस सुबाई इदारे का किराची के इलावा सिन्द के दीगर 28 अजला में कोई अलग दफ्तर नहीं है महकमा समाजी वहबूत के दफातिक को ही अथार्टी के यूनिट्स का दरजा दिया गिया है सिन्द चाइल्ड प्रोटेक्शन अथार्टी चलाने के लिए कोई अलहदा, मुस्तनत, बाकाइदा, कर्भी अत्याफ्ता आमला भी नहीं रखा गिया बलके महकमा समाजी वहबूत के अफसरान और मुलाजमीन ही सरकारी अंदाज में ये इन्तिहाई नाजुक और पेचीदा जिम्मेदारी भुगता रही है एक एहम बात ये है के सिन्द चाइल्ड प्रोटेक्शन अथार्टी का कोई अलहदा सालाना बजट भी नहीं है बलके 2016 में मुक्तस की गई 20 करोर लुपए की गरांट में सिर्फ 5 करोर लुपए जारी हो सके इस माली साल के 7 महीनों के दौरान इदारे को हकुमत सिन्द ने कोई गरांट नहीं दी है कल हमने अपने प्रोग्राइम में कोशिश की थी कि इस मौमले पर सरकारी मौकिफ देने के लिए हुकुमत सिन्द का कोई नुमाइंदा आए और उस पर बात करें लेकिन ऐसा नहीं हो सका आज हमारे साथ हैं वजीर आला सिन्द के मुशीर बराय महकमा समाजी बहबूत शमीम मुम्तास साहिबा जो सिन्द चाइल्ड प्रोटेक्शन अथॉर्टी की चेर परसन भी हैं बहुत बहुत शुक्रिया मैडम आपका मैडम ये जो इदारे होते ही ये एड होक इजम पर तो नहीं बनते ना कल भी हमने ये वात कियी थी हम आज भी अपनी बात पे काइम ही बिस्मिल्लार रह्मानी रहीम हम ये समझते हैं कि बात पे काइम रहने के लिए बात का अथेंटिक होना बहुत जरूरी है कल जिस तरह बात की गई है पहली चीज़ तो आप ये अपना केलियर कर लें के 2011 में एक एक्ट सुभाई असमली ने पास किया था सिन की और 2016 तक उसके लॉज नहीं बने थे जब तक रूल्स ना बने तो कोई भी अथॉरिटी या कोई भी एक्ट या कोई भी बिल जो है वो उस लॉड इपार्टमिंट का काम होता है कि वो इंतिजामी तोर पर ये सेकरिटी सोशल वैलफेर डिपार्टमिंट को उनको भीजने चाहिए थे लॉड में ये वेट होते वेट होके ये वापिस आते और फिर काबिना इसको मनजूर करती तो पहले तो आप ये के लियर कर लें जो के कौार्टर था वो रिलीस करवाया हमने उसके साथ हमने 29 डिस्ट्रिक्ट में अपने सी पियू काइम किये 15 पहले से काम कर रहे थे हम उसको 29 तक ले गए उसमें हमारे पास यूनिसेफ का मो यू खतम हो गया तो सिंध हुकूमत ने इसकी जमेदारी खोड उठाई जहाँ जहाँ